हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो आपको बाद में क्लियर समझ में आ जाएगा। उससे पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे कुछ कैंडलस्टिक दिख रहे होंगे। अब आपके मन में डाउट या क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये कैंडलस्टिक मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, इसका क्या यूजेज है, इसके दिखाने के पीछे मकसद क्या है। तो मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि इसके बेसिस पे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि मार्केट कब गिरेगा, कितना गिरेगा और गिरावट कब रुक सकता है। यानी मार्केट के गिरावट के स्ट्रेंथ को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ये कैंडलस्टिक के जरिए आप कैसे कर सकते हैं, आप देख सकते हैं कैंडलस्टिक में अगर हम इधर से इधर साइड की तरफ जाते हैं, यानी लेफ्ट से राइट साइड की तरफ जाते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, मार्केट का जो वीकनेस है वो इंक्रीज होगा, यानी मार्केट का जो कमजोरी है वो यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। लेकिन यहाँ पे क्या है, साथ ही साथ जो आपका रेड कैंडल है, रेड कैंडल का जो स्ट्रेंथ है वो क्या होगा, वो आपको यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ दिखेगा, यानी सेलर्स का जो स्ट्रेंथ है वो आपको इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। अगर सबसे पहले ये कैंडल फॉर्म होता है, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, तो यहाँ पे क्या होगा, सेलर्स का स्ट्रेंथ इंक्रीज हो रहा, मार्केट का वीकनेस इंक्रीज हो रहा और रेड कैंडल का स्ट्रेंथ इंक्रीज हो रहा। क्लियर है? अगर हमें ये कैंडल के बाद ये कैंडल फॉर्म होता है या फिर इन सब कैंडल के बाद ये कैंडल का फॉर्मेशन हो जाता है, तो यहाँ पे हमें क्या आइडिया मिलेगा, यहाँ पे हमें आइडिया मिलेगा कि मार्केट में जो गिरावट है वो हमें आगे भी देखने को मिलेगा, मार्केट कमजोरी शो कर रहा है और वहां से मार्केट बहुत ज्यादा नीचे गिरने वाला है। तो चलिए इसी कॉन्सेप्ट को यहाँ पे हम चार्ट पे समझने की कोशिश करते हैं और उसके बाद आप मार्केट के स्ट्रेंथ को ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका nifty का डेली चार्ट है। अगर आपको कैंडलस्टिक के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करना है तो आपको डेली चार्ट पे आना पड़ेगा, क्योंकि डेली चार्ट पे एक अच्छा खासा टाइम मिलता है कैंडलस्टिक को और उसके बाद कैंडलस्टिक अपना मैच्योरिटी दिखाता है। अगर आप पाँच मिनट या पंद्रह मिनट पे जाएंगे तो कैंडलस्टिक उतना मैच्योर नहीं हो पाता है, इसलिए हम यहाँ पे डेली चार्ट पे इसका एनालिसिस कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये दो कैंडलस्टिक देख के हमें लग गया था कि मार्केट का जो गिरावट है वो आगे भी कंटिन्यू रहेगा, फिर मार्केट गिरा भी है। उसके बाद यहाँ पे ये कैंडलस्टिक फॉर्म हुआ था, ये कैंडलस्टिक देख के लग गया था कि मार्केट में बहुत तेजी से हमें गिरावट देखने को मिलेगा। और उसके बाद जब ये कैंडलस्टिक फॉर्म किया तो हमें आइडिया मिल गया था कि बहुत जल्द मार्केट आपका बॉटम फॉर्मेशन कर सकता है, उसका हिंट यहाँ पे हमें मिल गया था। उसके बाद देखिए मार्केट ने अपना बॉटम फॉर्मेशन किया था। इन सब का आइडिया मुझे किसके बेसिस पे मिला था, जो मैंने कैंडलस्टिक अभी आपको बताया था उन्हीं सारे कैंडलस्टिक के बेसिस पे ये सारा प्राइस एक्शन को हमने प्रिडिक्ट किया और काफी हद तक ही आपका सही भी है। तो चलिए अब हम सारे को एक एक करके डिटेल समझते हैं कि हमने इसके बेसिस पे कैसे प्राइस एक्शन को समझा, वो भी nifty को, और यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे हमने ऑलरेडी सारा कुछ ड्रॉइंग करके रख रखा, वो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा।
तो यहाँ पे अब आपको सारा कुछ एकदम क्लियर दिख रहा होगा जो हमने ड्राइंग कर रखा और सामने हमने पिक्चर भी लगा रखा। अब यहाँ पे क्या, अगर हम इधर से इधर जाते हैं, मैंने ऑलरेडी बताया था मार्केट का वीकनेस इंक्रीज होगा, लेकिन जो सेलर्स का स्ट्रेंथ है वो यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। मतलब सेलर्स का स्ट्रेंथ अगर हम इधर से इधर जाते हैं इंक्रीज होगा, अगर हम इधर से इधर जाते हैं सेलर्स का स्ट्रेंथ क्या होगा, कमजोर होगा, सेलर्स का स्ट्रेंथ कमजोर होगा। ये क्लियर हो गया। सबसे पहले यहाँ पे हम इन दोनों को समझने की कोशिश करते हैं, ये दोनों हमें क्या इंडिकेशंस दे रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे पहला कैंडल कौन सा है, ये वाला कैंडल है, यानी अगर हम इधर से इधर जाते हैं कैंडलस्टिक का स्ट्रेंथ क्या होगा, इंक्रीज होगा और मार्केट का वीकनेस भी इंक्रीज होगा। तो पहला कैंडलस्टिक हमें क्या दिखा रहा है कि यहाँ पे बायर अभी भी एक्टिव है, लेकिन मार्केट को कौन कंट्रोल की हुई है, मार्केट जो है वो सेलर्स के कंट्रोल में है। बायर्स एक्टिव है, मार्केट को सेलर्स ने कंट्रोल कर लिया। ये कैंडलस्टिक हमें ये इंडिकेशंस दे रहा। क्लियर हो गया। और इसके बेसिस पे क्या हम सेल साइड की तरफ जाएंगे? पहला कैंडलस्टिक के बेसिस पे हम सेल पोजीशंस नहीं लेंगे। सेल साइड की तरफ हम जाना कब स्टार्ट करेंगे? जब हमें ये तीसरा वाला कैंडलस्टिक मिले या फिर इन दोनों में से कोई एक मिले। इन तीनों में से कोई भी कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन अगर हमें देखने को मिल जाए अकेले या फिर ग्रुप में, तो क्या करेंगे हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाना स्टार्ट करेंगे। अगर ये दोनों कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हमें देखने को मिलता है तो इसके बेसिस पे हम अपना मूड चेंज करेंगे, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाने के बारे में सोचेंगे। एंट्री कब करेंगे? जब इन तीनों में से कोई भी कैंडलस्टिक हमें देखने को मिल जाए। तो यहाँ पे पहला कैंडलस्टिक देखने को मिल गया तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे नहीं जाएंगे, हम सिर्फ सोचेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको मार्केट के साइकोलॉजी को भी समझना, कई बार ये कैंडलस्टिक फॉर्म करके आपको ट्रैप किया जाएगा, तो आपको यहाँ पे कंफर्मेशन होना है, डबल कंफर्मेशन लेना है, इसलिए मैं आपको ये सारा कुछ बता रहा हूँ। उसके बाद ये कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हुआ है। अब ये वाला कौन सा है? ये वाला आपका लास्ट वाला कैंडलस्टिक, यानी बीच में ये जो तीन कैंडल है इन सबको ओमिट करते हुए डायरेक्ट इसके बाद ये कैंडल फॉर्म हो गया। इसका क्या मतलब है मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। इसका मतलब है कि यहाँ पे सेलर्स ने मार्केट को फुल्ली कंट्रोल कर लिया और यहाँ पे बायर्स का कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, बायर्स यहाँ पे कंप्लीटली एग्जिट हो चुके हैं। जब मार्केट पूरा का पूरा सेलर्स के कंट्रोल में आ गया तो क्या होगा, वहां से मार्केट गिरेगा। तो यहाँ पे हमें क्लियर कट हिंट मिल रहा है कि मार्केट यहाँ से नीचे साइड की तरफ जाएगा और अगले दिन मार्केट आपका गिरा। अब गिरने के पीछे रीजन कुछ भी हो सकता है, न्यूज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो गिरावट का हिंट हमें यहाँ पे पहले मिल गया था और उसके बेसिस पे हमने प्ले किया, हमने सेल पोजीशंस लिया। उसके बाद मार्केट आपका देखिए अच्छा खासा गिरावट दिखाया। तो यहाँ पे हम अगले को देखते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे ये कैंडल और ये कैंडल फॉर्म हुआ है। ये हमें इसमें पांचों में से कौन सा कैंडल है, अगर आप देखेंगे तो ये ये वाला कैंडल है और ये आपका ये वाला कैंडल, यानी ये दोनों कैंडल स्टिक हमें क्या इंडिकेशन दे रहा है, ये दोनों कैंडल स्टिक हमें निगेटिव इंडिकेशन दे रहा है। तो इसके बेसिस पे हमें क्या करना है, इसके बेसिस पे हमें सेल साइड की तरफ जाना है, ठीक है। लेकिन सबसे पहले ये कैंडल बना है तो इसके बेसिस पे हम अकेले सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे, हमें एक और कैंडल का कंफर्मेशन चाहिए, एक और कैंडल मिला, लेकिन ये कैंडल कहाँ मिला, इससे ऊपर मिला। तो यहाँ पे हमें क्लियर कट समझ जाना है कि यहाँ पे क्या हो रहा है। सेंटिमेंट निगेटिव है लेकिन प्राइस ऊपर जा रहा है। ये कब हो सकता है, जब आपका शॉर्ट कवरिंग हो रहा हो, यानी जब सेलर्स बाय करके मार्केट से एग्जिट कर रहे हैं, उसी को हम बोलते हैं शॉर्ट कवरिंग। यानी जो पहले सेल किए थे वो क्या करें, मार्केट से एग्जिट करें, जो पहले सेल किए थे वो क्या करेंगे, बाई करेंगे तभी एग्जिट करेंगे, तो वो हो रहा। मतलब यहाँ पे आपका लिमिटेड अपसाइड मूव देखने को मिल रहा। मतलब यहाँ पे हमने शॉर्ट कवरिंग को भी काफी हद तक आइडेंटिफाई कर लिया, क्योंकि यहाँ पे दोनों कैंडल फॉर्म हुआ है, लेकिन दोनों कैंडल निगेटिव कैंडल है, उसके बाद भी प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है। एक ही मतलब है, सेंटिमेंट निगेटिव है, कैंडल निगेटिव है, प्राइस ऊपर जा रहा, मतलब शॉर्ट कवरिंग हो रहा, मतलब यहाँ पे काफी हद तक ट्रैप बिछाया गया, इस ट्रैप में हमें फंसना नहीं है। और ये दो कैंडलस्टिक हमें काफी हद तक ट्रैप से बचा भी दिया है, क्योंकि यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना था लेकिन प्राइस ऊपर जा रहा है, तो हमने यहाँ पे सारा कुछ कंक्लूजन निकाल के समझ लिया शॉर्ट कवरिंग हो रहा है, तो यहाँ पे हम कोई पोजीशंस नहीं लेंगे। उसके बाद प्राइस ऊपर गया, फिर नीचे गिरना स्टार्ट हुआ। उसके बाद आपका ये कैंडल का फॉर्मेशन हुआ। ये कौन सा कैंडल है, आपका लास्ट वाला कैंडल है, जो कि दिखाता है कि सेलर्स में स्ट्रेंथ बना हुआ है और बायर्स मार्केट से निकल चुके हैं। और इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे। और यहाँ पे आप कोई भी पोजीशंस ले सकते हैं, आप चाहो तो ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हो, फ्यूचर्स में ट्रेड कर सकते हो, बीटीएसटी ट्रेड कर सकते हो, डिलीवरी ट्रेड कर सकते हो, जो भी आपको सही लगता है सारा ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो, सारा काम लेवल्स का। अगर आपको मार्केट का डायरेक्शन मिल जाता है फिर आपको ट्रेडिंग पोजीशंस लेना आसान है, फिर आप अपना टारगेट स्टॉप लॉस सारा कुछ आसानी से सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपके बिहेवियर को समझना है, टारगेट स्टॉप लॉस कैसे फाइंड करना उसके ऊपर हमने बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी बना दिए, उसका भी आप रेफरेंस ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए उसके बाद मार्केट आपका ऑल द वे नीचे साइड की तरफ गिरा था। अब नीचे साइड की तरफ गिरना स्टार्ट हुआ, उसके बाद आपका ये कैंडल का फॉर्मेशन हुआ। उसके बाद देखिए ये कौन सा पहला कैंडल, पहला कैंडल हमें क्या दिखा रहा है, बायर्स एक्टिव हैं लेकिन सेलर्स मार्केट को कंट्रोल किए हुए। मतलब यहां पे क्या था, सबसे पहला ये था, अब इधर से हम इधर साइड की तरफ आ गए, मतलब सेलर्स का स्ट्रेंथ कमजोर हो रहा, मतलब जो रेड कैंडल है उसमें वीकनेस देखने को मिल रहा है और मार्केट का जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज हो रहा है। मतलब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमें आइडिया मिल गया कि सेलर्स कमजोर हो रहे हैं, मतलब यहाँ पे हमें बॉटम फॉर्मेशन या फिर रिवर्सल देखने को मिल सकता है, जिसके बेसिस पे हम बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे, लेकिन यहाँ पे हम सेल पोजीशंस बनाना क्या कर देंगे, स्टॉप कर देंगे। सेल पोजीशंस यहाँ पे हम नहीं बनाएंगे। मतलब आप जो गलती कर सकते थे उस गलती को भी इसने सुधार दिया, आपको ने बता दिया है कि यहाँ पे आपको गलती नहीं करना। यानी मार्केट आपको सिस्टमैटिक तरीके से सारा कुछ बता रहा। मार्केट इतना वोलेटाइल है, गैप अप गैप डाउन ले रहा, प्रेडिक्ट करना आसान नहीं है, लेकिन फिर भी मार्केट आपको कुछ ना कुछ हिंट कर रहा है, कुछ ना कुछ आपको फुसफुसा के बता रहा, क्लियर कट नहीं बता रहा, लेकिन आपको फुसफुसा के बता रहा। उस को आपको समझना पड़ेगा, उसके लिए आपको चार्ट में गोता लगाना पड़ेगा, चार्ट में घुसना पड़ेगा और इन सारे कैंडलस्टिक से आपको बात करना पड़ेगा, तभी आपको यहाँ पे आइडिया मिल पाएगा कि यहाँ पे हमें एग्जैक्टली क्या करना, मार्केट क्या कहना चाह रहा है। अगर आप ओवरव्यू देखेंगे, ऐसे देखेंगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं यहाँ पे आपको सारा कुछ डिटेल से बता रहा हूँ। थोड़ा टाइम ज़्यादा जरूर लग रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको इन सब के पीछे कॉन्सेप्ट समझना और कैंडलस्टिक भी आपको कुछ ना कुछ हिंट जरूर देता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे बॉटम फॉर्मेशन आपका बनना स्टार्ट हो गया, लगातार तीन कैंडल, तीनों का सेम बॉटम देखने को मिला। ये भी बॉटम फॉर्मेशन है या नहीं है वो कहना भी जल्दबाजी है, लेकिन काफी हद तक इसने बॉटम फॉर्मेशन का हिंट दे दिया और यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे लगभग 600 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखा दिया और इससे काफी ऊपर ही अभी ट्रेड कर रहा है। तो इस तरीके से हम इसके बिहेवियर को समझ सकते हैं। यहाँ पे हम एक और एग्जांपल के थ्रू आपको बताना चाहूंगा और यहाँ पे हम एक और दिग्गज पे आते हैं nifty 50 का, वो है आपका रिलायंस, जो कि इंडिया का नंबर 1 कंपनी है। और यहाँ पे काफी सिस्टमेटिक तरीके से देख सकते हैं फॉर्मेशन देखने को मिला। सबसे पहला कौन सा कैंडल है आपका, ये वाला कैंडल है। उसके बाद दूसरा कौन सा कैंडल फॉर्म हुआ है देख सकते हैं, आपका ये वाला कैंडल फॉर्म हुआ है। उसके बाद आपका ये दोनों कैंडल का फॉर्मेशन यहाँ पे हो गया है। तो ये क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है कि आपका जो सेलर्स का स्ट्रेंथ है वो धीरे धीरे कम हो रहा, मतलब जो मूवमेंट है कैंडल का वो इधर से इधर साइड की तरफ आ रहा, मतलब जो मार्केट का वीकनेस है वो कम हो रहा, मतलब मार्केट में कमजोरी देखने को कम मिल रहा है और जो रेड कैंडल का स्ट्रेंथ है वो यहाँ पे हमें कम होता हुआ दिख रहा है। तो ये कैंडल कैसे भी फॉर्म हो सकता है, आपका इधर से इधर फॉर्म हो सकता है, इधर से इधर फॉर्म हो सकता है। इतना सिस्टमैटिक तरीके से आपको कोई नहीं बताएगा। रिलायंस इंडस्ट्री आपको इतना सिस्टमैटिक तरीके से यहाँ पे आपको चीख चीख के बोल रहा, ये दोनों कैंडल फॉर्म होने के बाद बोल रहा है कि यहाँ पे अब सेल साइड की तरफ जाना बंद कर दो, सेलिंग करना स्टॉप कर दो। इसके बावजूद भी अगर आप इसकी बात नहीं सुनेंगे, सेल करेंगे तो आपको कोई नहीं बचा सकता है। ये आपको घर पे आके आपको डोरबेल बजा के आपको नहीं बताएगा, आपको चार्ट पे आना पड़ेगा, आपको इसके पास आना पड़ेगा, तब आपको ये बताएगा, आपके पास ये नहीं जाएगा। आपको जरूरत है तो आप चार्ट के पास आइए, पैसा बनाना है तो इसके पास आइए, ये आपको सब कुछ क्लियर बता देगा। उसके बाद देखिए क्या हुआ, यहाँ पे ये दोनों कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, फिर यहाँ पे इसने बॉटम फॉर्मेशन किया, फिर यहाँ पे इसने रिवर्सल दिखा दिया, यानी प्राइस आपका ऑल द वे, आप यहाँ पे 2400 से ही ले ले, 2400 से ऑल द वे आपका 2600 के ऊपर ट्रेड करा, यानी ऑल द वे यहाँ से 200 पॉइंट का रिवर्सल दिखा दिया। और उसके बारे में हमें आइडिया कब मिल गया था, यही कैंडलस्टिक दिखा दिया कि यहाँ पे सेलर्स कमजोर हुए हैं और मार्केट में दो ही लोग रहते हैं, सेलर्स या फिर बायर्स। सेलर्स कमजोर होंगे तो कौन हावी होगा, बायर्स। बायर्स कमजोर होंगे तो सेलर्स हावी होगा।
तो यही सारा सिचुएशन है और इसको आप आसानी से कैंडल स्टिक के बेसिस पे समझ सकते हैं। लेकिन ये बताते ही कल जाके आप ट्रेड करना मत शुरू कर देना, ट्रेड करोगे तो आप नुकसान में रहोगे। सबसे पहले इसको प्रैक्टिस करो, इसको समझो, एटलीस्ट आप 30 से 50 चार्ट इस तरह का देखो, उसके प्राइस एक्शन को समझो। कहीं पे कुछ भी दिक्कत है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, बिंदास पूछो, आपके क्वेश्चन का प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।